जय हिंद दोस्तों, स्वागत आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज हम करने वाले हैं हमारी कंप्यूटर की टॉप 500 एमसीक्यू सीरीज का पार्ट नंबर 4। अगर आपने पार्ट 3 नहीं देखे हैं तो उसका लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। हमने आपके लिए HSSC computer questions के नाम से प्लेलिस्ट भी क्रिएट कर दी है, तो वहाँ से जाके भी आप उन पार्ट्स को देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 151, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस है, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस इज. तो दोस्तों माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस, माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट और एक्सेल, ये सारे आपके एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होते हैं। ऑप्शन बी यहाँ पर बिल्कुल राइट बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 152, बेसिक का प्रयोग कहाँ किया जाता है? Basic language is used in, तो इसका यूज किया जाता है सरल प्रोग्रामिंग सिखाने के लिए, इन टीचिंग सिंपल प्रोग्रामिंग। और दोस्तों साथ ही में आपको बेसिक की फुल फॉर्म याद होनी चाहिए, beginners all purpose symbolic instruction code, beginners all purpose symbolic instruction code इसकी फुल फॉर्म होती है, काफ़ी बार एग्जाम में पूछी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 153, गणना और तुलना के लिए कंप्यूटर के किस भाग का प्रयोग किया जाता है? Which part of computer is used for calculation and comparison? तो ये किया जाता है arithmetical logical unit. Option D यहाँ पर बिल्कुल राइट हो जाएगा। ए एल यू का यूज किया जाता है गणना और तुलना करने के लिए। दोस्तों साथ ही मैं ऐड कर दूं, अगर आप मॉक टेस्ट लेना चाहते हैं कमांडो के, CONSTABLE के, GRAM SACHIV के, PATWARI के, इन दोनों की हमारी कॉमन टेस्ट सीरीज चली हुई है। 25 मॉक टेस्ट आपको मिलेंगे 149 के अंदर। CONSTABLE के आपको 35 मॉक टेस्ट मिलेंगे और कमांडो के भी आपको 25 मॉक टेस्ट मिलेंगे 149 के अंदर। तो लिंक आपको AJAY DHEWANA HP application का डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो वहाँ से जाके आप मॉक टेस्ट बाई कर सकते हैं एप्लीकेशन को डाउनलोड करके। नेक्स्ट, वाईफाई का पूरा नाम क्या है? दोस्तों ये आपका 13 तारीख को एसआई का एग्जाम हुआ था, उनके अंदर पूछे गए थे question, what is the full name of WiFi? तो इसका फुल नेम होता है wireless fidelity. Option A right हो जाएगा। ये सारे क्वेश्चंस आपके मॉक टेस्ट के अंदर से पूछे गए थे, ठीक है। तभी तो हम आपको बोलते हैं आपके लिए मॉक टेस्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट रहते हैं जो हम आपके लिए क्रिएट करते हैं, लेकिन आप भरोसा नहीं करते हो। Control shift alt, control shift alt कुंजियों को क्या कहते हैं? ये भी आपका as it is ditto mock test में डाला हुआ क्वेश्चन था। तो कंट्रोल शिफ्ट और अल्ट कीज को कहा जाता है मॉडिफायर कीज, ठीक है, याद रखिएगा, दोबारा से एग्जाम में पूछा जा सकता है। फंक्शंस की कितनी होती हैं आपकी? 12, एफ वन से लेके एफ ट्वेल्व। नेक्स्ट, असेंबली लैंग्वेज है। असेंबली लैंग्वेज किस टाइप की होती है? तो ये होती है आपकी लो लेवल लैंग्वेज, ठीक है, जो कंप्यूटर के साथ इंटरप्रेट करती है। Assembly language is the low level language, option D यहाँ पर बिल्कुल राइट बनेगा। Next most important question, virus stands for. Virus की फुल फॉर्म आपको बतानी है, तो इसकी फुल फॉर्म होती है vital information resource under siege. Vital information resource under siege virus की फुल फॉर्म होती है। नेक्स्ट, जब एक पृष्ठ भर जाता है और दूसरा पृष्ठ वांछित होता है तब यह एक खाली स्थान डालता है। जब एक पेज भर जाता है तो दूसरा पेज आता है आपका, तो इसके अंदर इन दो पेजों के बीच में क्या आता है? आपने कभी भी एम एस वर्ड खोला होगा तो उसके बीच में आपको एक दिखता होगा एक ब्रेक, इसी को बोलते हैं हम soft page break. Option A यहाँ पर बिल्कुल राइट बनेगा। Next question number 159, blank software text आधारित दस्तावेज जैसे न्यूज़लेटर या ब्रोशर बनाने के लिए यूज़ किया जाता है। कौन सा सॉफ्टवेयर डॉक्यूमेंट्स और न्यूज़लेटर और ब्रोशर्स बनाने के लिए यूज़ होता है? तो ये होता है आपका डेस्कटॉप पब्लिशिंग। डेस्कटॉप पब्लिशिंग का यूज़ किया जाता है आपका न्यूज़लेटर और ब्रोशर बनाने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 160, बैकस्पेस कुंजी कर्सर के ब्लैंक के अक्षरों को मिटाती है। बैकस्पेस जो आपकी की होती है वो कैरेक्टर्स को किस साइड से काटती है? तो ये काटती है लेफ्ट साइड से। ऑप्शन सी यहाँ पर बिल्कुल राइट हो जाएगा। और एक और पॉइंट आपको याद रखना है, यहाँ पर अब की बार डिलीट की भी पूछ सकता है। बैक बैक स्पेस की आपकी लेफ्ट से काटती है जबकि डिलीट की राइट से काटती है। ठीक है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट, कौन सी बस है जो केवल सीपीयू और रैम को जोड़ती है जिसमें मेन मेमोरी पते होते हैं? The bus only connects to the CPU and RAM which hold only memory address. तो ये होती है आपकी एड्रेस बस। एड्रेस बस जो होती है वो कनेक्ट करती है सीपीयू और रैम को और इसके अंदर मेमोरी एड्रेस होते हैं। Option C is the right answer. Next question number 162, database प्रविष्टियों को कहा जाता है। डाटाबेस एंट्रीज आर कॉल्ड. तो डाटाबेस एंट्रीज को कहा जाता है रिकॉर्ड। ऑप्शन सी यहाँ पर बिल्कुल राइट बनेगा। नेक्स्ट, प्रत्येक टेबल एक स्प्रेडशीट ग्रिड के रूप में प्रस्तुति होती है, प्रस्तुत होती है जिसे कहा जाता है। Is table is presented in the form of spreadsheet grid is called. तो इसको कहा जाता है डेटा शीट। ठीक है, जब हम स्प्रेडशीट बनाते हैं तो उसके अंदर आपको मिलेगी डेटा शीट। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट हो जाएगा। स्प्रेडशीट कहाँ पर बनती है? एम एस एक्सेल के अंदर। ठीक है, और ये आपका क्या है? Application software. नेक्स्ट, ब्लैंक एक टेबल में एक कॉलम जिसमें एक रिकॉर्ड के भीतर जानकारी का एक विशिष्ट भाग होता है। Blank is a column in a table that contains a specific part of information within a record. तो ये होती है आपकी फील्ड। फील्ड एक आपका ऐसा कॉलम होता है टेबल के अंदर, ठीक है, और जिसके अंदर क्या होता है आपका रिकॉर्ड सेव रहते हैं। ठीक है, ऑप्शन ए यहाँ पर बिल्कुल राइट हो जाएगा, field. Next question number 165, blank सूचना की एक संपूर्ण डाटाबेस सूची होती है। Blank is an exhaustive database catalogue of information. तो ये होता है आपका टेबल। टेबल जो होती है उस सूचना की एक संपूर्ण डाटाबेस सूची होती है। ऑप्शन सी यहाँ पर बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 166, एक संपूर्ण ऑपरेटिंग सिस्टम जो एक डेस्कटॉप कंप्यूटर, नोटबुक कंप्यूटर या एक मोबाइल कंप्यूटिंग युक्ति पर काम करता है, उस ऑपरेटिंग सिस्टम को क्या कहते हैं? तो इस ऑपरेटिंग सिस्टम को कहते हैं स्टैंड अलोन ऑपरेटिंग सिस्टम। ये जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है ये डेस्कटॉप कंप्यूटर, नोटबुक कंप्यूटर और मोबाइल कंप्यूटिंग युक्ति के अंदर काम करते हैं। इन कंप्यूटर को क्या बोलते हैं? Stand alone operating system. Next question number 167, कभी-कभी नेटवर्क मीडिया की तुलना उस डाटा की मात्रा से की जाती है जो वो ले जा सकते हैं। इसमें एक कारक को आमतौर पर कहा जाता है। Sometime network media compared with amount of data they can carry a factor in this usually refer to as, तो ये कहा जाता है बैंडविड्थ। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आपका हो जाएगा। कभी-कभी नेटवर्क की तुलना उस डेटा की मात्रा से की जाती है जो ये ले जा सकते हैं। इसमें जो कारक यूज होता है आपका वो होता है बैंडविड्थ। नेक्स्ट, डीएनएस की फुल फॉर्म बतानी है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो डीएनएस की फुल फॉर्म होती है आपकी domain name system. Option D यहाँ पर बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट, एसक्यूएल, एसक्यूएल की फुल फॉर्म आपको बतानी है। तो इसकी फुल फॉर्म होती है structured query language. Structured query language, very very important definition. Next, एक उच्च गति की समवर्ती युक्ति सीपीयू में प्रक्रिया के दौरान अस्थायी भंडारण हेतु प्रयुक्त होती है कहलाती है। A high speed memory device CPU is used for temporary storage during the process of. तो दोस्तों इसके अंदर जो यूज होती है आपकी हाई स्पीड मेमोरी डिवाइस वो होती है रजिस्टर, ठीक है, और इसके अंदर आपकी टेम्परेरी स्टोरेज रहती है। ऑप्शन ए यहाँ पर बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट शॉर्टकट कीज का क्वेश्चन है, स्लाइड प्रस्तुति के दौरान एक हाइपरलिंक के बाद दूसरे हाइपरलिंक के चयन के लिए आप क्या दबाएंगे? During slide presentation what would you press to select one hyperlink followed by another. तो इसके लिए शॉर्टकट की का यूज होता है टैब। टैब का यूज होता है एक हाइपरलिंक से दूसरे हाइपरलिंक में जाने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 172, ब्लैंक पोर्ट को, अ, कॉम पोर्ट के नाम से भी जाना जाता है। किस पोर्ट को कॉम पोर्ट के नाम से भी जाना जाता है? तो सीरियल पोर्ट को कॉम पोर्ट के नाम से भी जाना जाता है। सीरियल पोर्ट देख लेते हैं क्या होता है। The serial port is a type of connection on PC. ये एक टाइप होता है, अ, कनेक्शन का पीसी के अंदर, that is use for peripheral such as mice, gaming controllers, modems and older printers. ये आपका गेमिंग कंट्रोलर्स के अंदर, मोडेम्स के अंदर, जो ओल्ड प्रिंटर्स होते थे उनके अंदर यूज किया जाता है। It is sometime called COM, uh, port और as R S two thirty two port, या तो इसको कॉम पोर्ट कहते हैं और इसका दूसरा नाम है R S two thirty two port, ठीक है, जो कि इसका एक टेक्निकल नेम है। नेक्स्ट, प्रथम ग्राफिकल यूजर इंटरफेस के साथ उपलब्ध वेब ब्राउजर कौन सा था? The first web browser available with a graphical user interface, तो ये था एयरवाइज, याद रखना, ये आपका राजस्थान पुलिस CONSTABLE के एग्जाम में पूछा गया था। नेक्स्ट, कंपनी ने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इमोजी का परिचय अपने मोबाइल डिवाइस में कराया था। The company introduced emoji on its mobile device. तो सबसे पहले इमोजी जो इंट्रोड्यूस की थी मोबाइल के अंदर वो थी कंपनी एप्पल। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट हो जाएगा। ये भी आपका राजस्थान पुलिस CONSTABLE में पूछा गया था। नेक्स्ट, भारत के प्रथम सुपर कंप्यूटर 8000, हमने पहले डिस्कस किया था भारत का पहला सुपर कंप्यूटर कौन सा है, प्रथम परम 8000, जो कि सीडैक पुणे के द्वारा विकसित किया गया था और ये किया गया था उन्नीस सौ इक्यानवे के अंदर। ऑप्शन डी यहाँ पर बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट, खालिस्तान का उपयोग एप्लीकेशन के बैकएंड को विकसित करने के लिए किया जाता है। Blank is use to develop the backend of the application. तो जी यू आई का यूज किया जाता है, ठीक है, एप्लीकेशन के बैकएंड को विकसित करने के लिए। और जी यू आई की फुल फॉर्म होती है graphical user interface. Next, Khalistan एक वायरस था जिसका पता पहली बार आर्पानेट पर पता चला था। Blank is blank was the virus that was first detected on ARPANET. तो ये था आपका क्रीपर, ठीक है, क्रीपर जो वायरस था वो सबसे पहले डिटेक्ट किया गया था आर्पानेट पर। Next question number 178, very very important, super computing के पिता के रूप में किसे जाना जाता है? Who is known as the father of super computing? तो ये है Seymour Cray, option C right यहाँ पर हो जाएगा। नेक्स्ट, किसी संसाधक द्वारा प्रति सेकंड की जाने वाली संक्रियाओं की संख्या का निर्धारण करके किसके द्वारा किया जाता है, ये किसके द्वारा किया जाता है और इसे मेगाहर्ट्ज और गीगाहर्ट्ज में व्यक्त किया जाता है। The number of operation that can be performed per second by a processor it determined by it, it determined by it is expert, uh, expressed in megahertz और गीगाहर्ट्ज। तो ये होती है आपकी क्लॉक स्पीड, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट हो जाएगा और इसको मेगाहर्ट्ज और गीगाहर्ट्ज में मापा जाता है। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सी स्मृति मुख्य रूप से अर्धचालकों पर आधारित नहीं है? Which one of the following memory is not mainly based on the semiconductor? तो आपकी मेन मेमोरी, सेकेंडरी मेमोरी और रजिस्टर, ये तीनों जो हैं आपकी सेमीकंडक्टर बेस्ड मेमोरी होती है, लेकिन जो आपकी कैश मेमोरी है ये आपकी सेमीकंडक्टर बेस्ड मेमोरी नहीं है। तो ऑप्शन बी यहाँ पर बिल्कुल आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 181, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड फाइल में क्लिपबोर्ड की सामग्री को पेस्ट करने के लिए किस कीबोर्ड शॉर्टकट का प्रयोग किया जाता है? Which keyboard shortcut is use to paste the content of clip, clipboard in Microsoft Word file? तो पेस्ट करने के लिए कंट्रोल प्लस वी का यूज होता है, कंट्रोल प्लस सी का यूज कॉपी करने के लिए, कंट्रोल प्लस एक्स का यूज आप किया जाता है, अ, कट करने के लिए, और कंट्रोल प्लस पी का यूज किया जाता है प्रिंट करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 182, जब माइक्रोसॉफ्ट वर्कशीट के प्रकोष्ठ यानी कि सेल्स में संख्याएं प्रविष्ट की जाती हैं तो पूर्व निर्धारित स्थिति यानी बाय डिफॉल्ट होती हैं। इसका कहने का मतलब ये है, जब माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की वर्कशीट होती है उसके अंदर जो सेल्स होती हैं, जब हम इनके अंदर, अ, एंट्री करते हैं तो वो पहले से, अ, बाय डिफ़ॉल्ट क्या सिलेक्ट होता है, तो होता है लेफ्ट अलाइंड। लेफ्ट अलाइंड यानी कि यहाँ से एंट्री आपकी स्टार्ट होती है। इसका याद रखना आपको इंपॉर्टेंट बनता है। नेक्स्ट, टीसीपी का पूर्ण स्वरूप क्या है? What is the full form of TCP? तो टीसीपी की फुल फॉर्म होती है transmission control protocol. Option C यहाँ पर बिल्कुल राइट हो जाएगा आपका। नेक्स्ट, कंप्यूटर में वह डिफ़ॉल्ट हार्ड डिस्क ड्राइव जिसमें सभी प्रोग्राम स्टोर होते हैं और वहाँ से चलाए जाते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी है? तो फर्स्ट है आपकी सी ड्राइव, सेकंड है डी ड्राइव, फिर है ई ड्राइव, फिर है एफ ड्राइव। तो ये होती है आपकी सी ड्राइव। ये बाय डिफ़ॉल्ट डिस्क ड्राइव है और इसी के अंदर प्रोग्राम स्टोर होते हैं और वहीं से वो रन करते हैं। C drive is the right answer. Next, H D S D V G A आदि शब्द निम्नलिखित में से किससे संबंधित हैं? S D S D S H D S D V G A is related to, तो ये है आपके साउंड क्वालिटी से। एच डी एस डी और वी जी ए आपके साउंड क्वालिटी से रिलेटेड होते हैं। नेक्स्ट, बड़ी संख्याओं में लोगों के सामने प्रस्तुतिकरण करने के लिए निम्नलिखित में से किस आउटपुट डिवाइस का यूज किया जाता है? Which on the following output device is use to make a presentation in front of a large number of peoples? तो आप सभी को पता है प्रोजेक्टर का यूज किया जाता है, ठीक है। जो प्रेजेंटेशन होती हैं वो एक लार्ज अमाउंट के पीपल्स को दिखाने के लिए प्रोजेक्टर्स का यूज किया जाता है, आपने देखे भी होंगे। नेक्स्ट, लोकल हार्ड डिस्क से वेबसाइट सर्वर पर कंटेंट ले जाना क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है अपलोडिंग। लोकल हार्ड डिस्क से वेबसाइट सर्वर पर कंटेंट को लेके जाना क्या कहलाता है? अपलोडिंग। नेक्स्ट, कीबोर्ड और माउस क्या कहलाते हैं? What are the keyboard and mouse called? तो ये होती हैं आपकी इनपुट डिवाइस, इनसे क्या दिया जाता है? इनपुट। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट, एम एस वर्ड में सिलेक्टेड टेक्स्ट को कॉपी करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी शॉर्टकट की कुंजी का यूज किया जाता है? तो इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा कंट्रोल प्लस सी, ठीक है। कॉपी करने के लिए कंट्रोल प्लस सी का यूज किया जाता है। नेक्स्ट, प्रिंट का भी आ गया है। वर्ड दस्तावेज प्रिंट करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी शॉर्टकट कमांड का यूज किया जाता है? Which one of the following shortcut command is use to print a Word document? तो प्रिंट करने के लिए आपका कंट्रोल प्लस डी का यूज किया जाता है। नेक्स्ट, कंट्रोल प्लस पी का यूज किया जाता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन जी यू आई आधारित ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? Which of the following is not a G U I based operating system? तो आपका Windows, Mac O S, Chrome, Windows, Mac O S और क्रोम, ये तीनों आपके G U I based operating system है, लेकिन मैक डोस ये आपका operating system G U I based operating system नहीं है। तो ए आंसर आपका राइट यहाँ पर हो जाएगा। स्क्रीन पर चीज़ें चुनने और ड्राइंग करने के लिए उपयोग होने वाली इनपुट डिवाइस कौन सी है? तो फर्स्ट आपका इंक मार्कर, सेकंड है इंक पेन, थर्ड आपका मैग्नेटिक पेन और डी है आपका लाइट पेन। तो इसका यूज होता है लाइट पेन का। स्क्रीन पर चीज़ें चुनने और ड्राइंग करने के लिए लाइट पेन का यूज होता है और ये आपकी इनपुट डिवाइस है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 193, C M O S का पूर्ण रूप क्या है? What is the full form of C M O S? तो इसकी फुल फॉर्म होती है आपकी complementary metal oxide semiconductor, complementary metal oxide semiconductor.
नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी सेवा इन, इंटरनेट का प्रयोग नहीं करती है? Which of the following service does not use the internet? तो ईमेल के लिए इंटरनेट का यूज़ होता है, फेसबुक के लिए, यूट्यूब के लिए, लेकिन डिस्क क्लीनअप के लिए आपका इंटरनेट का यूज़ नहीं किया जाता है। नेक्स्ट, कार्यालय के उपयोग हेतु सामान्य लैपटॉप में प्राय निम्नलिखित में से क्या होने की संभावना नहीं होती है? Which of the following is usually not a possibility in a normal laptop for office use? तो फर्स्ट आपका पाँच सौ बारह जी बी रैम, बी है आपका पाँच सौ बारह हार्ड डिस्क, सी है यू एस बी पोर्ट और डी है आपका कीबोर्ड। तो दोस्तों 512 हार्ड डिस्क होती है, यू एस बी पोर्ट होता है, कीबोर्ड भी होता है, लेकिन पाँच सौ बारह जी बी रैम आपके लैपटॉप में नहीं होती है, जो स्पेशली ऑफिस यूज के लिए होते हैं। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट हो जाएगा। Next, which of the following is not the main function of CPU? निम्नलिखित में से कौन सा सीपीयू का मुख्य कार्य नहीं है? तो इसका जो, अ, मुख्य कार्य नहीं है वो है option A, optical disk drive. Optical drive ये रीड नहीं करता है, जबकि अर्थमेटिकली और लॉजिकल ऑपरेशन परफॉर्म करता है, बिल्कुल राइट है। एक्सिक्यूट करता है, एक्सिक्यूट करता है स्टोर प्रोग्राम इन इंस्ट्रक्शंस को। थर्ड आपका close contact with primary storage और मेन मेमोरी, प्राइमरी और मुख्य मेमोरी, मेमोरी से निकट संपर्क करता है, लेकिन ऑप्टिकल डिस्क ड्राइव ये रीड नहीं करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 197, ब्लैंक विशेष प्रकार के प्रिंटर होते हैं जो बड़े आकार वाले इंजीनियरिंग क्षेत्र और उसी प्रकार के बड़े ग्राफिक्स बनाए, बनाने के लिए बनाए गए हैं। तो ये होते हैं आपके प्लॉटर्स। प्लॉटर्स आपके कैसे प्रिंटर होते हैं जो स्पेशली इंजीनियरिंग ड्राइंग्स के लिए यूज होते हैं, ठीक है, और लार्ज ग्राफिक्स बनाने के लिए यूज किया जाता है प्लॉटर। और आपको कमेंट बॉक्स में बताना है प्लॉटर किस टाइप की डिवाइस है, इनपुट है या आउटपुट है। नेक्स्ट, एक मानक आउटपुट डिवाइस है जो विभिन्न रंगों वाले हजारों पिक्सल प्रकाशित करके टेक्स्ट, चित्र और यूजर इंटरफेस तत्वों को प्रदर्शित करता है। Blank is a standard output device that display text, images and user interface elements by illuminating thousand of pixels with different colours. तो ये होता है आपका मॉनिटर, ठीक है, और ये क्या होता है, आउटपुट डिवाइस। नेक्स्ट, एक ऑपरेटिंग सिस्टम एक प्रति, एक व्यक्ति के प्रतीकों, icon, visual metaphor, pointing devices, डिवाइसों के उपयोग के माध्यम से कंप्यूटर के साथ संवाद करने में सक्षम बनाता है या निम्नलिखित में से किस रूप में वर्गीकृत किया जाता है। An operating system enables a person to communicate with a computer through the use of symbols, icons, visual metaphors and pointing device. तो ये आपका किस वर्ग के अंदर है? तो ये आपका graphical user interface, graphical user interface के अंदर जो कंप्यूटर जो पर्सन होता है कम्युनिकेट करता है कंप्यूटर के साथ, ठीक है, और जिसके अंदर यूज किया जाता है सिंबल का, आइकन्स का, विजुअल मेटाफोर्स का, पॉइंटिंग डिवाइसेस का। नेक्स्ट, कंप्यूटर के हार्डवेयर से कंप्यूटर उपभोक्ता को कनेक्ट करने वाला इंटरफेस के रूप में कार्य करता है। Blank acts as an interface connecting the computer user to computer hardware. तो ये क्या होता है, इसका राइट आंसर बताइए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर आपका जो हो जाएगा option B, operating system. Operating system एक ऐसा इंटरफेस है जो कंप्यूटर यूज़र को कंप्यूटर के हार्डवेयर के साथ कनेक्ट करने में हेल्प करता है। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑपरेटिंग सिस्टम। तो दोस्तों आशा करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।